अगर आप हैं रियालिटी शो बिग बॉस के डेली विउवर तो बीते एपिसोड में आप लोगों ने देखा ही होगा कि विकी जैन ने कितनी बगत तमीजी से सना रईस खान से बात की जी हाँ बिग बॉस के घर के अंदर एड़ोकेट सना रईस खान नजर आ रही है सना और विकी की अकसर आपस में बहस हो जाती है लेकिन बीते एपिसोड में विकी ने जबरदस्ती सना को इंसल्ट किया सना खान रसोई में खड़ी होकर अपने घर वालों की मदद करना चाहती थी मगर विकी जैन ने सना से दो टुक कह दिया तुम यहां खड़ी भी क्यों हो सना ने कहा कि मैं सिर्फ मदद करना चाहती हूँ तो विकी ने कहा तुम्हें जो करना है तुम कर रही हो एक काम तो आता नहीं तुम्हें बस बढ़ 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 इतना ही नहीं विकी ने सना को useless भी कह दिया विकी ने कहा useless काम आता नहीं है खड़ी हो गई है आकर जिहां विकी जैन ने सना को खूब बेज़त किया इसके बाद अब सना के पापा का रियाक्शन सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है सना के पापा ने अपनी बेटी की गेम पर कहा मेरी बेटी जिस तरीके से गेम खेल रही है मुझे उस पर गर्व है मेरी बेटी जिस तरीके से अपने आपको घर में कंडक्ट कर रही है वो देख कर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है मेरी बेटी ने कभी वो हाई प्रुफाइल नाम नहीं लिये जिसके उसने केस लड़े हैं वो चाहती तो पॉपिलारिटी के लिए वो नाम ले सकती थी सना के पिता ने कहा बाकी अगर सना पर कोई सवाल उठाता है तो बाहर उसके पिता बैठे हैं ये देखने के लिए लोगों को जवाब देने के लिए जी हाँ सना के पापा ने कहा कि बाहर सना के पिता बैठे हैं हर किसी को जवाब देने के लिए जिनने नहीं पता उन्हें बता दें कि सना की तरहा ही उनके पिता भी जाने माने वकील है और रईस खान यानी सना के पिता अपनी बेजी की कर रहे हैं घर के बाहर खूब तारीफे सना के पिता ने तो दो टुक कह दिया है Her dad is right here to give answer to those who are raising questions सवाल उठाने वालों को मैं जवाब देने के लिए बाहर बैठा हूँ Final Cut News Desk